नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों 26 जून की शाम पाँच बजे tula rashi वाले जातकों के जीवन में कुछ ऐसी बातें होंगी, कुछ ऐसी घटनाएँ और दुर्लभ महासंयोगों का निर्माण होने वाला है, जिनकी वजह से आप लोगों के जीवन के सभी प्रकार की मुसीबतों से, सभी प्रकार की समस्याओं से और दुख तकलीफों से आपको छुटकारा भी प्राप्त हो जाएँगे। इस समय कार्य क्षेत्र में भी बहुत ही जल्द बहुत ही बड़ी कामयाबी की प्राप्ति होंगे। आप लोगों के सोचे हुए कार्य भी पूरे होंगे। जीवन में पैसे से जुड़े हर प्रकार की समस्याओं का समाधान आपको प्राप्त होने वाला है। आपको लाभ की प्राप्ति होने वाली है। दरअसल आज के दिन आप लोगों के कुंडली में शश नामक योग का निर्माण होने वाला है, जिनकी वजह से tula rashi के लोगों के जीवन के कभी प्रकार के कष्टों का अंत होने वाला है। आपको बताएँगे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जानकारी, इसलिए आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप अपने पुराने कामकाजों को बदलने का तरीका अपना सकते हैं। कामकाजों को पूर्ण करने की पूरी पूरी कोशिशें आप लोगों के सफल होंगे। आपके जीवन में कुछ बेहतरीन घटनाएँ होंगे तो कुछ ऐसी भी घटनाएँ हो सकती हैं जो आप लोगों को परेशान और काफ़ी ज़्यादा मुसीबत में डाल सकती हैं। ऐसे वक्त में आप लोगों को सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की ज़रूरत रहेंगे। कार्य क्षेत्र को लेकर आपकी बनाई गई सभी योजनाएँ सफल होंगे। tula rashi वाले लोगों के द्वारा किया गया यात्राएँ भी लाभदायक साबित होंगे। कार्य क्षेत्र में भी आप लोगों को सफलता की प्राप्ति होंगे। आप लोगों के भाग्य में साथ मिलने वाला है। आपको विभिन्न स्रोतों से लाभ की प्राप्ति होंगे और भगवान शनिदेव की कृपा से आप लोगों को इस समय आर्थिक स्थितियों में मजबूती की प्राप्ति होंगे। व्यापारिक व्यावसायिक स्थितियों में बहुत ही जल्द बहुत ही बड़ा परिवर्तन होने वाला है। आप लोगों को रोजगार के नए लाभकारी अवसर भी प्राप्त होंगे। नौकरी का वातावरण सुखद रहेंगे। माता रानी की असीम कृपा से आपका व्यापार रोजगार भी अच्छा चलेगा। आप काफी ज्यादा प्रसन्न होंगे। घर की जिम्मेदारी को पूरा कर पाने में सफल होंगे, जिससे कि आप नए कामकाजों को करने के मौके भी प्राप्त कर सकते हैं। आपको इस समय लाभकारी योजनाओं को बनाने के मौके मिलेंगे। कामकाजों को लेकर नई योजनाएँ आज के दिन बना सकते हैं जो आप लोगों को इस समय लाभ दिलवाएँगे। पारिवारिक स्थितियों में आप लोगों के समस्याएँ दूर होंगे। आपके स्वास्थ्य में सुधार होंगे। अधिकारियों को कामकाज पर भी करने का मौका प्राप्त होने वाला है। आप लोगों को इस समय अधिकारी का साथ मिलेंगे, अपनों का साथ मिलेंगे और व्यापार को लेकर आप किसी बड़े फैसले को ले सकते हैं जो आपको लिए इस समय लाभकारी रहेंगे।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में कि मिथुन राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन। मिथुन राशि के व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और उनके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे तथा आज के दिन कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज्यादा सफलता, आपके मान सम्मान, स्कृति में बढ़ोतरी हो सकेंगे, आप अपने कार्य क्षेत्र में किस प्रकार से बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं, माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए कौन से मंत्रों का उच्चारण करना आपके लिए सब और काफी अच्छा रह सकता है, आपके जीवन में कौन से बड़े खुशखबरी की प्राप्ति होंगे, आपका व्यापार कैसा रहेगा, करियर कैसा रहेगा और आपके जीवन में इन सबों से किस प्रकार छुटकारा पाया जा सकता है, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपके लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आपको मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होंगे। चल रहे कामों में आपको कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ सकता है। आपको जीवन में कुछ भावनात्मक मुद्दे भी परेशान कर सकते हैं। आपकी आय स्थिर होंगी, लेकिन आपको अनावश्यक खर्चों से बचने का प्रयास करने होंगे। दिन के उतार्ध में चीजें भी आपके पक्ष में होती हुई दिखाई दे सकती हैं। आप कुछ प्रभावशाली लोगों के साथ संपर्क में आ सकोगे। विदेश यात्राओं के लिए अतिरिक्त प्रयास कर सकते हैं। संतान का विवाह संबंध भी आपका पक्का हो सकता है। आज के दिन आपको शुभ परिणामों की प्राप्ति होंगी। आप लंबित असाइनमेंट को पूरा करने में सक्षम होंगे। सामाजिक कार्य या राजनीतिक के क्षेत्र से जुड़े लोगों को विशेष उपलब्धि की प्राप्ति होंगे। उद्यमियों के लिए समय काफी शुभ रहेंगे। नए संघों का गठन भी किया जा सकता है जो लाभकारी हो सकते हैं। अच्छी तरह से सोचा गया निर्णय भी आपको अच्छा लाभ दे सकता है। पारिवारिक संबंध और बातचीत अच्छी रहेंगी और शादी या जन्मोत्सव भी मनाया जा सकता है। अचानक से आपको किसी यात्राओं पर जाना पड़ सकता है। कार्यस्थल पर भी अचानक से विकास होंगे और यह विकास या बदलाव आपके पक्ष में होंगे। आपका संचार कौशल भी मजबूत रह सकता है। आप आसानी से चीजों को अपने पक्ष में कर पाने में सक्षम होंगे। आप व्यस्त रहेंगे और गतिशील परियोजनाओं को पूरा करने के लिए अथक प्रयास कर सकते हैं। आप एक नई शुरुआत कर सकते हैं और यदि किसी परीक्षा या प्रतियोगिता के माध्यम से नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो आप अपने प्रयासों को जारी रखें। आपको सफलता अवश्य प्राप्त होंगे। आर्थिक स्थिति में भी आपका परिवर्तन हो सकता है। आपको जीवन में पुराने ऋण को चुकाने में सक्षम होंगे। समाज में आपका यश और इज्जत बढ़ सकती है। दफ्तर में से कोई खुशखबरी मिल सकती है। प्रेमी जोड़ों के लिए कमाई समय काफी अच्छा रह सकता है। आपके प्रेम संबंधों का आनंद मिल सकता है। कुमारी लोगों की जिंदगी में कोई विशेष व्यक्ति आ सकता है जो लोग आपके घर में खुशियां ला सकते हैं। कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी उपलब्धि की प्राप्ति होंगे।
आपके व्यवसायिक मतभेद भी अवश्य दूर होंगे। आपको अपने काम और परिवार के बीच संतुलन बना रखने की आवश्यकता होंगे। इस समय आपको मज़बूत हो सकती हैं, यात्राएँ आनंददायक रह सकती हैं, सुखद परिणामदायक हो सकती हैं, पारिवारिक सुख सुविधाओं में वृद्धि होंगे। आपको इसके पीछे धन खर्च करना पड़ सकता है। व्यापार व्यवसाय में निवेश के लिए आपका समय अनुकूल रह सकता है। कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगे। आपको सोचने और कई प्रकार के शुभ कार्य को करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। इस समय भाग्य के सितारे भी आपका साथ अवश्य देंगे और जीवन की परिस्थितियों को दूर करने के, जीवन में लाभ कमाने के मौके भी आपको प्राप्त हो सकते हैं। आपका दिन बहुत ही अच्छा बने, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से जीवन में लाभ कमाने के मौके मिल सकते हैं। व्यापार और नौकरी के क्षेत्र में आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगे। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा दृष्टि आपके ऊपर सबसे अधिक रहेंगी। भगवान श्री हरि विष्णु जी की आराधना करके शुरू किया गया कार्य सफल होंगे। आप अपने जीवन में नई मिसाल को स्थापित करने में कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। लंबे समय से बेरोजगारी के चक्कर में फंसे हुए लोगों को अब रोजगार के अच्छे अवसर मिल सकते हैं। अचानक से आपको अपने जीवन में सफलता मिल सकती हैं। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार की परेशानी का अंत होंगे। भगवान शनिदेव आपके जीवन के सभी प्रकार के कष्टों का निवारण कर सकते हैं। सुबह उठकर सबसे पहले भगवान शनिदेव जी की पूजा करके शुरू किया गया कार्य सफल होंगे। आपके जीवन में बहुत सारे सुख सुविधाओं के प्रति होंगे, परंतु आपकी एक गलती से आपके जीवन में बड़ा संकट मंडरा सकता है। इसलिए कोई भी कार्य करने से पहले आपको सावधानी जरूर बरतनी होंगी। इन दिनों कारोबार के क्षेत्र में व्यापारियों को भी कुछ घाटा देखने को मिल सकता है, लेकिन आपको इससे अधिक चिंतित होने से बचने का प्रयास करने होंगे। समय के साथ ही आप इस मुश्किल घड़ी से उबरने में सफल हो सकते हैं और पहले से खराब स्वास्थ्य या बीमारी से चल रहे लोगों के स्वास्थ्य में सुधार होता हुआ दिखाई दे सकता है। आपके जीवन में।